हेलो फ्रेंड्स, ये देखो आज मैं फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए छः कली वाला सुंदर सा प्यारा सा doormat. तो ये मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी। हम इसे पुरानी साड़ी और चुन्नी से भी बना सकते हैं। ये मैंने वूल में बनाया है और ये देखिए जिस ये मैंने दो कलर का बनाया है, येलो और ब्लू। ब्लू कलर की ये देखिए मैंने बीच में एक एक लाइन इस तरह से इसमें डाली है। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए देखिए यहाँ पे हमने नौ नंबर सिलाई ली है और ये देखिए ये मैं आपको बीस फंदों में बनाकर बता रही हूँ। अगर आपको इससे बड़े बनाना है तो आप यहाँ पे बाईस, चौबीस या छब्बीस इस तरह से फंदे ले लेंगी। तो ये मैं आपको बीस फंदों में बनाकर बता रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे हम एक येलो या ब्लू से जिससे भी आपको बनाना हो आप यहाँ पे इस तरह से फंदे डाल लेंगी एक कलर से। तो देखिए यहाँ पे मैंने शुरू से बनाया है तो यहाँ पे मैंने येलो कलर से फंदे डाले हैं। तो ये हमारे यहाँ पे येलो कलर के फंदे हैं। तो फंदे डाल डा, डालकर हम देखिए यहाँ पे पहली सिलाई से ही पहली सिलाई से ही यहाँ पे हम फंदे बढ़ाएंगे। ये देखिए इस तरह से सिलाई के ऊपर से ऊन को लपेटते हुए हम यहाँ पे इस फंदे बढ़ाएंगे। तो एक फंदा हमने यहाँ पे इधर बढ़ा लिया है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे शुरू में एक फंदा फंदे डालने के बाद इसी तरह से बढ़ाया जिस तरह से हमने यहाँ पे बढ़ यहाँ पे बढ़ाया है। तो पहली सिलाई से ही हम फंदे बढ़ाना शुरू कर रहे हैं और इधर इस सिलाई में हम दो दो फंदे हर सिलाई पे छोड़ेंगे। तो बिल्कुल इसी उसी तरीके से मैं आपको बनाकर बता रही हूँ जिस तरीके से मैंने शुरू से बनाया है। तो देखिए दो फंदे हम इस सिलाई में छोड़ देते हैं और यहीं से सिलाई को पलट लेंगे। तो ये देखिए ये हमारी उल्टी तरफ है। तो इधर इधर से हम सारे फंदों को इसी तरह से उल्टा उल्टा बना लेंगे। तो चलिए हम बना लेते हैं इस इस सिलाई को। तो देखिए ये हमने उल्टी सिलाई को बना लिया है। अब हम सीधी सिलाई पर हैं। तो यहाँ पे देखिए हम फिर से इसी तरीके से फंदा उठा बढ़ाएंगे और आगे के सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बना लेंगे।
बहुत ही आसान है बनाने में और देखने में तो बहुत ही सुंदर लगता है। हमें सिर्फ इसमें इसी तरीके से फंदे बढ़ाने हैं और इधर दो दो फंदे इस सिलाई में छोड़ने हैं। तो देखिए दो फंदे हम फिर से छोड़ते हैं सिलाई में। तो यहाँ पे ही हमारे चार फंदे हो गए हैं और सिलाई को हम इसी तरह से पटल पलट लेंगे और उल्टी सिलाई को हमें पूरा उल्टा उल्टा इसी तरीके से बनाना है। उल्टी सिलाई पर हमें कुछ नहीं करना है, जो फंदा जैसा है हमें वैसा ही बना लेना है। तो देखिए ये हमने उल्टी सिलाई बना ली है, फिर से हम सीधी सिलाई पर हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे दो फंदे, दो दो फंदे दो बार छोड़ दिए हैं। हमारी ये दो सिलाई यहाँ पे बनके कंप्लीट हुई है। ये देखिए एक दो और दो बार ही हमने इधर फंदे बढ़ाए हैं एक एक। तो इसी तरह से हमें आठ फंदे और बढ़ाने हैं। तो यहाँ पे ये हमारे दस फंदे बढ़े हुए होंगे और इधर बीस फंदे हमारे छोड़े हुए होंगे। तो हर सिलाई पे हमें दो दो फंदे छोड़ने हैं। तो चलिए हम बना लेते हैं इसी तरीके से। इधर दो दो फंदे छोड़ेंगे और इधर एक एक फंदा बढ़ाएंगे। तो इसी तरीके से हमें दस फंदे इधर बढ़ाने हैं और बीस फंदे दो दो करके इधर छोड़ने हैं। तो चलिए हम बना लेते हैं इतना। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी आधी कली यहाँ तक बन गई है। तो ये दस फंदे हमने यहाँ पे इधर बढ़ाए हैं और बीस फंदे इधर छोड़े हैं। तो ये देखिए दो चार छः आठ दस बारह चौदह और ये देखिए अठारह, ये देखिए बीस। तो ये बीस फंदे हमारे यहाँ पे ये छोड़े हुए हैं और इधर ये दस फंदे हमारे बढ़ाए हुए हैं। तब देखिए यहाँ से हम फंदे घटाना शुरू करेंगे। ये देखिए ये हमारी यहाँ से यहाँ तक आधी कली बनी है, ये वाली यहाँ से यहाँ तक, और अब हम आधी कली फंदे घटाकर बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे दो का एक करते हुए एक फंदा हम यहाँ पे घटा देंगे और आगे के नौ फंदों को हम इसी तरह से बना लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने दो दो फंदे हर सिलाई पे छोड़े थे, तो अब हम दो दो फंदे इधर से हर सिलाई पे बनाते हुए जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए गैप है, तो गैप कम, कम करने के लिए इस तरह से एक फंदा उठा लेंगे और दूसरे फंदे के साथ यहीं पे हम घटा देंगे। तो ये देखिए दो दो फंदे हमने बना लिए हैं और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे।
इधर से हम उल्टी सिलाई को इसी तरह से बना लेंगे उल्टा उल्टा। उल्टी तरफ़ से हमें कुछ नहीं करना है, सीधी तरफ़ से ही हमें फंदे घटाने और बनाने हैं। तो देखिए एक फंदा हमने घटाया था, अब हम दूस, दूसरा फंदा घटाएँगे। दो का एक करते हुए। तो ये दो फंदे हमारे यहाँ पे घट गए हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारे आठ फंदे इस बचे हैं। तो देखिए ये हमारे इधर के बनाए हुए फंदे हैं। अब हम दो फंदे फिर से यहाँ पे बनाएँगे और गैप कम करने के लिए एक फंदा इस तरह से उठा लेंगे। देखिए एक और ये दो तो दो फंदे हमने बना लिए हैं। यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे और उल्टी सिलाई को पूरा इसी तरीके से बना लेंगे उल्टा उल्टा। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे आठ फंदों को और घटा देंगे। तो देखिए दो फंदे हमने यहाँ पे इधर घटा दिए हैं, हमें अभी आठ फंदे और यहाँ पे घटाने हैं और इधर से दो दो फंदे हर सिलाई पे बनाने हैं। तो चलिए हम घटा लेते हैं इसी तरीके से, जिस तरीके से हमने दो फंदे घटाए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी पूरी कली यहाँ बन के तैयार हो गई है। तो देखिए हमने दोनों तरफ़ से इधर से फंदे हमने बनाए थे और इधर से फंदे हमने घटाए थे। तो ये हमारे यहाँ पे दोनों, यहाँ पे हमारे ये बीस फंदे रह गए हैं। जितने फंदे यहाँ पे हमने शुरू में डाले थे उतने फंदे ही हमारे ये यहाँ पे रह गए हैं। अब देखिए इस लाइन को बनाने के लिए हम यहाँ पे उल्टी तरफ़ से ब्लू कलर को लगा देंगे। तो सभी फंदों को हम ब्लू कलर से यहाँ पे बनाएँगे। ब्लू कलर से बना लेंगे और एक सिलाई हम सीधी तरफ़ से बनाएँगे ब्लू कलर से ही। तो चलिए हम बना लेते हैं। तो देखिए ये हमने सीधी तरफ़ से एक सिलाई बना ली है। अब हम उल्टी तरफ़ से फिर से दूसरी कली बनाने के लिए यहाँ पे येलो कलर को लगाएँगे।
इस सिलाई में ही हम येलो कलर को लगा देंगे उल्टी तरफ़ से दूसरी कली बनाने के लिए और फिर हम सीधी तरफ़ से फिर से इसी तरह से फंदे बढ़ाना शुरू करेंगे जिस तरह से, तरीके से हमने इसमें बढ़ाए हैं। और इधर से हम दो दो फंदे छोड़ेंगे दूसरी कली बनाने के लिए। तो यहाँ से हम इस तरह से दूसरी कली बना, बनाएँगे। तो ये देखिए, ये मेरा पूरा doormat यहाँ पे बन गया है। तो हम इन इन सभी फंदों को एक साथ घटा देंगे यहाँ पे। तो चलिए मैं घटा करके आपको दिखाती हूँ और सिल सिल करके इसे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने इसमें सिलाई लगा दी है। तो ये हमारा doormat बनकर कंप्लीट है और बनने के बाद ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। हम इसमें बीच में कोई फ्लावर या पॉम्पॉम्स लगाएँ, लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हम बीच में कोई फ्लावर या पॉम्पॉम्स इस तरह से लगा सकते हैं, तो जिससे ये और भी सुंदर लग रहा है। तो प्लीज़ अगर आपको हमारा doormat पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये ये doormat कैसा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।